आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम BA द्वितीय वर्ष की हिंदी विषय में मैं नीर भरी दुख की बदली इस कविता की व्याख्या करेंगे। इस कविता की जो कवित्री हैं महादेवी वर्मा जी हैं, और जैसे कि आप सभी को पता है कि जो महादेवी वर्मा जी हैं उनकी सभी की जो कविताएं हैं वह विरह भावना से ओतप्रोत हैं। और जो आज कविता हम पढ़ने जा रहे हैं मैं नीर भरी दुख की बदली, तो ये कविता भी उनकी विरह भावना को अभिव्यक्ति देती हुई कविता है। इसमें कवित्री ने जो बादल है या बदली है उसकी तुलना अपने जीवन से की है और उसी के साथ साथ ये कविता आगे बढ़ती है। तो आइए कविता शुरू करते हैं। कविता शुरू करने से पहले एक निवेदन, अगर अभी तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर ले। मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चीर स्पंद निस्पंदन बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नयनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरणी मचली। यहाँ पर कवित्री कह रही है कि मैं नीर भरी दुख की बदली, कि जिस प्रकार जो बदली होती है, यानी बादल का छोटा टुकड़ा जो बदली होती है, यानी बादल होता है, उसमें जिस प्रकार से पानी भरा रहता है, वैसे ही मेरी आंखों के अंदर भी हमेशा नीर भरा रहता है, यानी आंसू भरे रहते हैं, इसलिए मैं दुख के बादलों की तरह हूँ। वो आगे कहती हैं स्पंदन में चीर निस्पंदन बसा। वो कहती है कि जो स्पंदन होता है, स्पंदन यानी हृदय को धड़कना जो होता है, हृदय जब धड़कता है तो उसको हम, उस आवाज़ को हम स्पंदन कहते हैं। और निस्पंदन होता है स्थिरता, यानी जो मेरा जो हृदय है, मेरे हृदय की जो धड़कनें हैं वो चीरकाल से स्थिर हैं, यानी उसके जो उमंग उत्साह जो हृदय के अंदर होता है, किसी के प्रति एक संवेदनाएं होती हैं, वो सारी की सारी निस्पंद हो चुकी हैं, स्थिर हो चुकी हैं, उसमें कोई भी ज़्यादा हलचल नहीं है। क्रंदन में आहत विश्व हंसा, और जो क्रंदन का अर्थ होता है यहाँ पर रुदन को, जब हमारा रुदन होता है, यानी वो कवित्री कहना चाह रही है कि जब क्रंदन या दुख, यानी जब हमारे हृदय में रुदन होता है, क्रंदन होता है, दुख होता है, उससे जो है वह विश्व हंसता है। जब हम आहत होते हैं, दुख से आहत होते हैं, तो विश्व जो है हंसता है। नयनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरणी मचली। और वो कहती है कि नयनों में दीपक से जल रहे हैं। और वैसे होता यह है कि नयनों से जो नीर झलता है, लेकिन यहाँ पर जो विरह की आग है उससे ऐसा लगता है कि जो मेरे जो आंसू हैं या मेरे जो मेरी जो आंखें हैं वो जल रही हैं। पलकों में निर्झरणी मचली, निर्झरणी का मतलब यहाँ पर नदी होता है।
कि पल, पलकों से इस प्रकार के जो आंसू आ रहे हैं जिस प्रकार से नदी बह रही हो। तो यहाँ पर कवित्री वही कहने का प्रयास करके जिस प्रकार से बदली की गर्जन सुनकर सारा संसार प्रसन्न हो जाता है, उसी प्रकार मेरे रुदन से भी घायल संसार को प्रसन्नता मिलती है। जिस प्रकार बदली में बिजली चमकती है तो मेरी जो पलकें हैं उसी में भी नदी के जल के समान विरह के आंसू निरंतर बहते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं। मेरा पग पग संगीत भरा, श्वासों से स्वपन पराग झरा, नभ के नव रंग बन बुनते दुकुल, छाया में मलय बवा बयार चली पली। तो कवित्री आगे कहती है कि मेरा जो पग पग है वो संगीत भरा है। जिस प्रकार से बदली भी आती है तो उसके भी उसके साथ वो बादल गरजते हैं, तो वो सारा का सारा उनका बादलों का संगीत होता। वो कहती है कि मेरा भी इसी प्रकार का जीवन है, मेरा जो पग पग है, पैर जो कदम कदम है वो संगीत से भरा हुआ है। और श्वासों में स्वपन पराग झरा, और मेरी जो जो सांसों के अंदर जो अलग अलग कल्पनाओं के, जो प्रिया की कल्पनाओं में जो वो रहता है, उस प्रकार का पराग झरा रहता है। यानी प्रिया के मिलन के जो जो कल्पनाएं हैं वो सारी की सारी झरती रहती है, उसकी खुशबू रहती है। नभ के नवरंग बन बुनते दुकुल, दुकुल का मतलब यहाँ पर दुपट्टा होता है कि जिसके जो जैसे बारिश होती तो बारिश के कारण पूरा जो नभ है, आकाश है, उस वो थोड़ा रंग बिरंगा हो जाता है, यानी जो उसके अंदर एक अलग सी छटा आ जाती है और उसी के कारण वो मेरा दुपट्टा बन जाता है। उसके जो नए नए रंग हैं, इंद्रधनुष, जैसे बारिश के बाद इंद्रधनुष आता है, इंद्रधनुष के जो नए नए रंग हैं वो मेरे लिए दुपट्टा बन जाते हैं। छाया में मलय बवार पवली, और जो मेरी छाया है उसके कारण मलय पर्वत से यानी बहुत जो एक खुशबूदार एक हवा चलने लग जाती है। तो यहाँ पर कवित्री ये कहना चाहती कि जैसे बदली के बरसने के बाद जिस प्रकार आकाश इंद्रधनुष की रंगीन आभा से विभूषित हो जाता है और मलयगिरी से आने वाले शीतल मंद सुगंधित पवन चलने लगती है, उसी प्रकार से मैं अपने प्रियतम की स्मृति से नवीन पदों का निर्माण कर उसकी आभा से विमंडित होती रहती हूँ और प्रियतम की स्मृति से छत्र छाया में मुझे मलयाचल से जो आने वाली शीतल मंद सुगंधित वायु के समान आनंद की अनुभूति देती हूँ। यानी बारिश होने के बाद जिस प्रकार से एक स्वस्थ वातावरण बन जाता है, खुशबूदार सी हवा चलती है, सारा कुछ इतना स्वस्थता से हो जाता है, तो मैं भी उसी प्रकार से हो जाती हूँ। आगे बढ़ते हैं।
आगे कवित्री कहती, मैं क्षितिज भुकटी पर फिर घिर धूमिल, चिंता की भार, चिंता का भार बनी अविरल, रज कण पर जल कण हो बरसी, नवजीवन अंकुर बन निकली। कवित्री यहाँ पर कहती हैं कि मैं क्षितिज भुकटी होती, भ्रुकुटी होती है, मतलब जो बोहें होती हैं, आंखों के ऊपर जो बोहें होती हैं, पर घिर धूमिल, चिंता का भार बनी अविरल, कि जिस प्रकार से जो क्षितिज पर, क्षितिज होता है जहां पर धरती और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं, कि क्षितिज पर धूल रूप से जल के भार से अनुमत हो धूल कणों पर बरस कर मैं धरती को नवजीवन प्रदान करती हूँ और उसके द्वारा बरसाए गए जल के कारण धरती में पड़े हुए बीजों से अंकुर फूटने लग जाते हैं। रजकण पर जलकण हो बरसी, यानी मैं रजकण यानी धूल के कणों के ऊपर, धूल के कणों पर मैं जल कण बनकर बरस जाती हूँ और उससे नवजीवन अंकुर बन निकली। और उससे क्या होता है, जो पृथ्वी की गोद में समाये हुए जो भी बीज होते हैं, जो अपनी सुप्त अवस्था में पड़े हैं, वो नवजीवन पाकर अंकुरित होने लग जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। पथ को न मलिन करना आता, पथ चिन्ह न दे जा, जाता जाना, सुधि मेरे आंगन की जग में सुख की सिरहन हो अंत खिली। यहाँ पर फिर वही तुलना है कि जिस प्रकार से बरसात होती है तो वो जो जितनी भी मलिनता आसपास होती है वो सारी की सारी चली जाती है, और जितने भी पद पद चिन्ह होते हैं, जितने भी पथ चिन्ह होते हैं वो सारे के सारे भी बरसात के कारण मिट जाते हैं। कवित्री कहना चाह रही है कि मुझे जब मैं इन संसार में आई हूँ तो मुझे ये जो संसार के मार्ग हैं इनको मलिन करना नहीं आता, यानी मेरे आने से कुछ भी ऐसी मलिनता नहीं हुई है और मैं अपने जो पद चिन्ह है वो भी छोड़कर नहीं जाना चाहती। सुधि मेरे आंगन की जग में, सुधि यानी यादें, यानी मेरे जब आने की जग के अंदर, जग के आंगन के अंदर आने की जो यादें हैं, सुख की सिरहन हो अंत खिली, और सिरहन मतलब कंपन, यानी उसके कारण, यानी मुझे अगर कोई याद करेगा तो वो सिख सुख से उसके एक कंपन ही होगी अंत समय के लिए। यानी अगर मे, मेरे चले जाने के बाद कोई अगर कोई मेरा चिन्ह रह जाएगा, अवशिष्ट रह जाएगा, किंतु फिर भी मेरे आने की स्मृति में संसार में उल्लास की सिरहन उत्पन्न हो सकती है।
विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली, मैं नीर भरी दुख की बदली। तो यहाँ पर कवित्री कह रही है कि विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना, यानी जो बदली होती है वो पूरे आकाश के अंदर घुमड़ती रहती है, यानी कभी इधर कभी इधर कभी इधर, यानी कोई भी लेकिन कोना उसका अपना नहीं होता, जहाँ हवा होती है वहीं पर वो चली जाती है। कभी ना मेरा अपना होना, यानी कोई भी मेरा अपना नहीं है, मतलब कहने को इतना बड़ा एक नभ है, आकाश है, विस्तृत है, लेकिन बदली कहती कि मेरा अपना इसमें कोई भी नहीं है। परिचय परिचय इतना इतिहास यही, और कवित्री कहती कि मेरा भी इतना ही परिचय है और यही इतिहास है। उमड़ी कल थी आज मिट चली, जिस प्रकार बादल बदली जो है उमड़ कर आती है, जब बरस जाती है तो उसके बाद मिट जाती है, अपने वजूद को खो देती है। और कवित्री भी इसी प्रकार से कहती है कि मेरा भी इतना ही परिचय है, मेरा भी इतना इतिहास है, मैं उमड़ी थी और आज उसके बाद मैं मिट जाऊंगी, मैं नीर भरी दुख की बदली, क्योंकि मैं भी जो नीर भरी, जो पानी से भरी हुई बदली की, दुख की बदली की तरह हूँ। तो ये महादेवी की एक विरह वेदना से ओतप्रोत एक कविता थी। आशा है ये आपको समझ में आई होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।